हेलो दोस्तो कैसे वाप सब दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गुजरात राज में इस्तित राजकोट जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियोस को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियोस देखने के लिए नीचे दिये हुए लाल कलर के बटन को दबा कर हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तो अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएगा तो दोस्तो राजकोट जिला यह जिला भारत देश के गुजरात राज में इस्तित गुजरात के 33 जिलों में से एक राजकोट जिला के नाम से जाना जाता है राजकोट जिला भारात देश के उत्तरपूर दिवसा की और बसा हुआ है जिस वज़ा से इस जिले की सीमा गुजरात के बड़े-बड़े जिलों से मिलती है राजकोट जिला के पड़ुसी जिले का नाम मोर्भी जिला, जाम नगर जिला, जुनागर जिला, बोटाह डिला जिला, सुर्यंद नगर जिला, अमरेली जिला है राजकोट जिला में 600 गाउं वह आठ बिधान सबा सामिल है चतरफल की बात करे तो गुजरात के राजकोट जिले का कुल चतरफल 4,326 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और आबादी की बात करे तो वर्स 2011 के जनगर्णा के अनुसार राजकोट जिला की कुलाबादी 38,4558 है जिसमें की पुरुस की कुलाबादी 18,30,460 और महिला की कुलाबादी 17,40,152 है राजकोट जिले का उसत लिंगान उपात 924 के करीब है यानि की राजकोट जिला में 1000 पुरुस पर 924 महिला है राजकोट जिला के मुख नदी का नाम अजी नदी है अजी नदी के किनारे पर बसा यह जिला गुजरात की राधाने गाधी नगर से महज 263 किलोमीटर, मुंबई से 736 किलोमीटर, जैपुर से 891 किलोमीटर तथा देश की राजधाने देली से लगवग 1190 किलो मीटर की दूरी पर बसा हुआ है राजकोट का वाहन पंजिकन संख्या जी जे जीरो तीन है सडक रास्ते की बात करें तो इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े सडक हैं जिसके माध्यम से यहां के वासी गुजरात के बड़े-बड़े सवरों में जा सकते हैं वैसे इस जीला के माध्यम से नेशनल हाइवे संख्या आठ और नेशनल हाइवे संख्या आठ भी गुजरती है यानि की नेशनान हाईवे संक्या 8A और 8B दोनों गुजरती है यह जिला बस के माध्यम से भी पोडोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गाउं तक भी बस से वा मुईया परदान कराती है राजकोट जिला के कुछ महत्तुपूर बेक्त के नाम महत्मा गादी जिरे हम सभी लोग जानते हैं इसके अलावा चेते स्वर पुजारा जो की इंडियन किर्केट टीम के हिस्सा है निरंजन सा जो की पूरू BCCI सेक्रेटरी थे विजे रुपानी जो की पूरू चीफ मनिस्टर भी थे रेलबे इस्टेशन की बात करे तो राजकोट जिला के मुख रेलबे इस्टेशन का नाम राजकोट रेलबे जंसन है इस जंसन में पांच पलेट फोर्म वह नौ पटरी सामिल है और इसका इस्टेशन कोड आर जे टी है और इसकी अस्थापना अठारा सो नब्बे में हुई थी राजकोट जक्षन वेश्टर रेलबे जोन के राजकोट डिविजन के ही अंतरगत आता है सिच्चा की बात करें तो राजकोट जिला में कई एसे छोटे वड़े स्कुल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्चा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस जिले की साच्छर्टादर बियासी परतिसत है यानि कि यहां के अवादी के अनुचार बियासी परतिसत लोग पढ़े लिके हैं जिसमें की पुरुस्व महिला दोनों सामिल है इस जिले के कुछ महत्तोपूर स्कूल वा कॉलेज के नाम इस परकार है सौराष्ट इन्वर्सिटी तीयन राव कॉलेज हरीबंदना कॉलेज आत्मिय इन्वर्सिटी पीडी महाविद्धाले भीभी डी इंजिनिरिं कॉलेज दराज कुमार कॉलेज संसाइन कॉलेज यह अस्पताल की बात करें तो राजकोड जिला में कए से सरकारी अस्पताल भी सामिल है इसके अलावा यहाँ पर कई प्राइबेट अस्पताल भी सुमार है इन अस्पतालों में सुमार चर्च होस्पीटल, सार्थक होस्पीटल, गर्रमेंट सिबिल होस्पीटल, गोकुल होस् श्री गिरिजाज होस्पीटल प्रगती होस्पीटल स्री जलराम होस्पीटल सतनाम होस्पीटल यह सभी सामिल है जो कि यहां के लोगों को स्वस्त रन में अपना योगदान देते हैं परेटन अस्थल की बात करें तो यह जिला खुबसूरती के खजानों से पूरी तरह से भर पूर्पूर वह मसूर है राजकोट जिला के टूरिस अस्थल में सुमार वाट्सन म्यूजियम, महत्मा गांधी म्यूजियम, रोट्री डोल्स म्यूजियम, अजी धाम, फन वर्ड, जुबली पार्क, नराइणी धाम, इस्वरिया पार्क आधि सामिल है दोस्तो राजकोट जिला के बारे में आपकी क्या राए है हमें नीचे कॉमेंट करकर जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें और चैनल पे पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को प् मिलती रहे धन्यवाद